देखिए, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि college लेवल पर english literature की पढ़ाई किस तरह से करना चाहिए और यह भी कि आप किस तरह से अबव 60% मार्क्स ला सकते हैं। मान लेते हैं पांच पेपर्स में से एक पेपर का सिलेबस ये है। अब जो चीज आपको समझना चाहिए वो ये कि देखिए, ये फाइनल एग्जाम का समय है और ये कोई डिटेल्ड स्टडी का टाइम नहीं है, और इसीलिए इस वक्त आपको गाइड्स और कीज का इस्तेमाल करना चाहिए। अब जब आप पढ़ाई करना शुरू करो तो सबसे पहली चीज आप ये करो कि फर्स्ट यूनिट के दोनों पार्ट्स को आप अपनी गाइड में देख लो और जो भी आसान लग रहा है वो वाला चैप्टर आप कर लो। और जो चैप्टर आप कर रहे हो उसको भी पूरा नहीं करना है, आपको पढ़ना है life and works of that author और critical analysis of that chapter. Life and works इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि ज्यादातर ऑब्जेक्टिव्स उसी में से आते हैं, और critical analysis पढ़कर आपको जो कुछ भी समझ में आए उसे साढ़े सात सौ शब्दों में अपने पास लिखकर रख लीजिए। अब ये जो साढ़े सात सौ शब्दों का answer है जिसे आपने अपने शब्दों में लिखा है, ये असल में एक मास्टर answer है। यानी भले ही चाहे एग्जाम में पूछा जाए कि डिस्कस करो, क्रिटिसाइज करो, कंपेयर करो, इंटरप्रेट करो, डिस्क्राइब करो, इवेल्युएट करो, एक्सप्लेन करो, इलस्ट्रेट करो, कुछ भी, कुछ भी यानी कुछ भी अगर पूछा जाएगा इस चैप्टर से, हम उसके अंदर यही वाला answer चिपका कर आएंगे। साढ़े सात सौ शब्द ही क्यों? इसलिए क्योंकि थोड़ा बहुत हिस्सा हम भूल भी जाएंगे, और अगर साढ़े सात सौ याद किए होंगे तो कम से कम पांच सौ शब्द तो लिख के आ ही जाएंगे। मान लेते हैं आप जब answer लिखने बैठे तो आपने पहले दो सौ वर्ड्स तो लिख दिए, बाद के चार सौ वर्ड्स आपको याद नहीं आ रहे, आपको लास्ट के एक सौ पचास वर्ड्स ही याद आ रहे हैं। क्योंकि आप इस वक्त एग्जाम दे रहे होगे, आप सोचने में बिल्कुल भी टाइम बेकार मत करो। आप पहला और आखिरी हिस्सा एक बार लिखो और उसी को फिर से लिख दो। इस चीज का थोड़ा सा टेक्निकल एस्पेक्ट भी समझ लीजिए। नंबर्स केवल तभी कटते हैं और केवल तभी काटे जा सकते हैं जब स्टूडेंट ने जो कुछ भी लिखा है वो रेलेवेंट ना हो, और इसीलिए कभी भी गाने नहीं लिखना चाहिए। मान लेते हैं जो कॉपी चेक कर रहा है उसको तीसरे answer में यह दिख गया कि भाई आपने गाने लिखे हैं, तो चौथा और पांचवा question वो वैसे ही काट देगा, और अगर काटेगा भी नहीं तो बहुत कम नंबर देगा। रेलेवेंट लिखने के लिए कुछ स्टूडेंट्स ये भी करते हैं कि question को answer में बार-बार लिखने लगते हैं। पर इस चीज को भी समझिए कि आजकल यूनिवर्सिटीज चालीस कॉपीज को चेक करने के लिए तीन घंटे का समय देती है, और इसीलिए वो लोग जो कॉपी चेक करते हैं पानी पी पी के नंबर काटते हैं। और इसीलिए अगर आप english literature की पढ़ाई कर रहे हो तो सबसे सही तरीका तो ये होता है कि आप साढ़े सात सौ शब्दों का एक मास्टर answer लिख लो और उसको तीस चालीस बार पढ़ लो।
english literature के जब एग्जाम्स होते हैं तो उसके अंदर तीन तरह के सवाल ज्यादातर पूछे जाते हैं। सबसे ज्यादा पूछा जाता है कैरेक्टर स्केच, दूसरी चीज होती है समरी और तीसरी चीज होती है critical analysis. अगर कैरेक्टर स्केच आता है तो उस कैरेक्टर के बारे में आप जो कुछ भी जानते हो उसको पहले पैराग्राफ में लिख दो और बाद में साढ़े सात सौ शब्द का आपने जो भी याद किया है वो लिख के आ जाओ। critical analysis और समरी वैसे तो बहुत ही अलग-अलग चीजें होती हैं, पर अगर एग्जाम में पूछा जा रहा है तो आप तो एक ही आंसर लिखो, मास्टर आंसर। दूसरी चीज, क्योंकि आप english literature की पढ़ाई कर रहे हो इसलिए आपकी राइटिंग स्पीड बहुत ही ज्यादा तेज होना चाहिए और इसीलिए कभी भी कर्सिव राइटिंग में या शब्द जोड़ जोड़ कर नहीं लिखना चाहिए, शब्द अलग अलग करके ही लिखना चाहिए, उससे राइटिंग स्पीड बहुत ही ज्यादा तेज हो जाती है। और इसीलिए आपको रोज कम से कम एक घंटा बहुत ही तेज लिखने की कोशिश करना चाहिए। एग्जाम्स में मैंने देखा है कि ज्यादातर स्टूडेंट्स आधा घंटा या 45 मिनट के बाद हाथ झटकने लगते हैं, उनके हाथ में दर्द होने लगता है, यानी ये कैसा सिपाही है जिसको बंदूक भारी लगती है। तीसरी चीज, अगर आपके कोर्स में कोई चैप्टर है और उसके ऊपर कोई मूवी बनी है तो आप उस मूवी को जरूर देख लीजिए। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि जब लोग movies बनाते हैं तो उसमें से जितनी भी अननेसेसरी डिटेल्स होती हैं उनको हटा देते हैं, तो जो मूवी बनती है उसके अंदर आपको केवल काम की जानकारी ही दिखाई जाती है और इस वजह से उस पिक्चर की या उस कहानी की जो मूल भावना है वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाती है। अब ये तो हुई किस्से कहानियों की बात। poetry और prose की जितनी भी डेफिनेशंस हैं वो सब आपको thefreedictionary.com पर जाकर पढ़ना चाहिए। बहुत ही ज्यादा शानदार लिखी हुई हैं और समझ में आने वाली इंग्लिश में लिखी हुई हैं। आखिरी चीज, history of english literature जितना अच्छा wikipedia पर दिया हुआ है उतना अच्छा कहीं पर भी नहीं है। एकदम काम की जानकारी, आसान इंग्लिश में और कम शब्दों में, यानी इस तरह से लिखा हुआ है कि जैसे ही पढ़ोगे वैसे ही समझ में आ जाएगा। ठीक है, इसके साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को क्लिक कर दीजिए ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड हो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आपने मुझे इतना समय दिया, थैंक यू वेरी मच।